हेलो दोस्तों, Stock Market Paradise में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जिस कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं, एक टाइम पे ये बहुत ऊपर चली गई थी कंपनी, उसके बाद लगातार नीचे आ चुकी है। अब यहाँ पे थोड़ा सा हमें प्राइस रिवर्सल देखने को ज़रूर मिल रहा है। अभी आप देखोगे फिलहाल में थर्टी सेवन रुपीज़ पे कंपनी देखने को मिल रही है। एक टाइम था जब ये ट्वेंटी फाइव पे आ चुकी थी, कई लोगों ने ट्वेंटी फाइव पे यहाँ पे होल्डिंग ली और उन्हें अच्छा प्रॉफिट आज के दिन हो रहा होगा, लेकिन कई लोग यहाँ पे भी होल्डिंग ले रखे हैं और आज के दिन भी वो उसको होल्ड कर रहे हैं। तो आपको क्या करना चाहिए, क्या आपके डिसीजन होने चाहिए, चलिए हम सब कुछ डिटेल में बात करते हैं। कब आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा, क्वार्टर थ्री के नंबर्स किस तरीके से रहने वाले हैं, सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे, जिससे कि आपको आने वाले टाइम में किस तरीके से एक्शन लेना है सब कुछ क्लियर हो जाए। देखिए, जिस कंपनी के बारे में हम बात कर रहे हैं, एक साल पहले बहुत सारे लोगों ने इसमें होल्डिंग ले रखी थी। इसका नाम है marine electricals. Marine electricals limited. इस कंपनी के बारे में मैंने बहुत सारी वीडियो बना दी है। अगर आपको ओवरऑल बिजनेस के बारे में जानना है, कंपनी क्या करती है, कैसे स्टार्ट हुई, तो सब कुछ आपको एक वीडियो में मिल जाएगा। मैं आपको आई बटन पे आप क्लिक करोगे वहाँ पे वीडियो डाल देता हूँ, तो आई बटन पे आप क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हो, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। मरीन इलेक्ट्रिकल, ये अगर ओवरऑल मैं आपको बताऊँ, एक ऑटोमेशन करती है, ऑटोमेशन में ये काम करती है, इलेक्ट्रिक स्विच बनाने से ये स्टार्ट हुई थी। कंपनी के अगर क्वार्टरली रिजल्ट हम देखें तो दिसंबर 2019 और जून 2020, ये दो क्वार्टर आपको ऐसे देखने को मिलेंगे जिनका नेट प्रॉफिट माइनस में देखने को मिलेगा, अदरवाइज ये आपको प्रॉफिट में ही देखने को मिलेगी। तो भले ही नंबर छोटा हो, यहाँ पे 46 लाख रुपए का है, लेकिन कंपनी प्रॉफिट में है। ये तो आपको थोड़ा सा डेटा कोरोना की वजह से जो लॉकडाउन लगा था उसकी वजह से थोड़ा सा आपको डाउन देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत सारा हमारा एक्सपोर्ट इंपोर्ट कम हो चुका था, जिससे कि इनको काम नहीं मिलेगा। अब आप कहोगे इंपोर्ट एक्सपोर्ट से इस कंपनी के को क्या काम, देखिए शिप्स जो होते हैं वो एक देश से दूसरे देश जाते हैं, तो उनमें अगर कोई काम नहीं होगा तो फिर कंपनी को काम कैसे मिलेगा। मान लीजिए शिप में कोई ख़राबी आई नहीं रही, अगर ये चल ही नहीं रहे, ख़राबी आई नहीं रही, काम करवाना ही नहीं है, तो कंपनी को कहाँ से काम मिलेगा। तो हर एस्पेक्ट में हमें देखना चाहिए कंपनी को कहाँ से काम मिलने वाला है। तो मार्च 2020 की अगर बात करें, यहाँ पे कंपनी ने 5 करोड़ प्रॉफिट बनाया, सितंबर 2020 में 9 करोड़ का, फिर 3 करोड़। यहाँ पे मैं पॉइंट के बाद नंबर नहीं लेता हूँ, हालांकि ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं ये नंबर भी। यहाँ पे आप देखोगे 6 करोड़ 46 लाख और यहाँ पे 3 करोड़ 80 लाख। बहुत अच्छा यहाँ पे कंपनी प्रॉफिट बनाती है। इसके बावजूद भी आप देखोगे कंपनी का जो स्टॉक है नीचे आता जाता है लगातार। यहाँ पे अगर मैं आपको चार्ट पैटर्न दिखाऊं किस तरीके से आपको इसका स्टॉक देखने को मिला, तो देखिए एक टाइम पे ये चौरासी रुपये तक पहुंच चुका था। ये कब का डेटा है, two twenty May two thousand twenty one का। यहाँ पे आप देखिए, ये देखिए तो बहुत बड़े लेवल पे ये पहुंच चुकी थी कंपनी और कई लोगों ने तो यहाँ पे होल्डिंग ली है, कई लोगों ने यहाँ पे थोड़ा सा देखिए ये आपको थोड़ा सा प्राइस रिवर्सल देखने को मिला। बहुत सारे लोग यूट्यूब पे वीडियो बना देते हैं कि जाइए खरीद लीजिए, अब ये भागने वाली है, फिर क्या होता है फिर नीचे आ जाती है। यहाँ से प्राइस रिवर्सल देखने को मिला, फिर लोग कहते हैं चलिए खरीद लीजिए, अब ये भागने वाली है, तो फिर से नीचे आके हमें फंडामेंटल चेक करनी चाहिए, ना कि देखिए सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, टेक्निकल एनालिसिस भी ज़रूरी होता है। लेकिन यहाँ से अगर आप देखोगे कोई चार्ट पैटर्न बनता नहीं है, कोई भी एनालिसिस यहाँ पे टेक्निकली आपको देखने को मिलेगा नहीं कि इसमें अब ये बाइंग जोन आ चुका है। जब भी बाइंग जोन आपको देखना हो उसके लिए टेक्निकली एनालाइज करना पड़ता है, और अगर आप चाहो तो मैं आपको टेक्निकली एनालाइज करके भी ये कंपनी का चार्ट पैटर्न आपको बता दूंगा। फिलहाल में आप देखोगे यहाँ पे प्राइस रिवर्सल देखने को ज़रूर मिला है, लेकिन यहाँ पे अभी अपसाइड डाउन या अपसाइड और डाउन साइड मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। थोड़ी यहाँ पे आप देखोगे कंसोलिडेट हो रहा है स्टॉक, और आने वाले टाइम में हो सकता है ये आपको थोड़ा सा और नीचे जाता हुआ देखने को मिले, और ये सबसे ज़्यादा डिपेंड करेगा कि क्वार्टरली रिजल्ट कैसे रहते हैं कंपनी के। अगर हम बैलेंस शीट की बात करें, यहाँ पे हम क्वार्टरली रिजल्ट की अगर सितंबर 2021 की बात करें, लास्ट दो क्वार्टर अगर हम देखें तो 46 लाख का यहाँ पे प्रॉफिट हुआ था, तीन करोड़ इक्यासी लाख का यहाँ पे प्रॉफिट हुआ था। अगर यहाँ पे सेल्स देखोगे आप तो एक टाइम पे सेल्स जो थी 2019 में इक्यानवे करोड़ की हो रही थी। अब आप देखोगे ये नंबर टच नहीं हुआ था मार्च 2021 तक। मार्च 2021 में नवासी करोड़ की ज़रूर हुई थी, उसके बाद फिर थोड़ा सा डाउन साइड मूवमेंट हमें देखने को मिला बिकॉज ऑफ कोविड। फिर जब मार्केट ओपन हुआ अच्छे तरीके से, अब आपको नंबर बड़ा देखने को मिल रहा है, जो कि 2019 दिसंबर 2019 से आपको सबसे बड़ा नंबर देखने को मिल रहा है 107 करोड़ का। एक्सपेंसेस होते हैं निन्यानवे करोड़ के। कंपनी के एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर यहाँ पे ये चीज़ मैनेज कर लेते हैं ये कि एक्सपेंसेस कम से कम हो, उतना ही ज़्यादा प्रॉफिट होगा कंपनी को। देखिए सेल्स अगर 107 करोड़ की हो रही हैं और वहीं पे अगर एक्सपेंसेस 60 करोड़ के हो जाएं तो देखिए सेल्स तो उतनी हुई, एक्सपेंसेस कम होने की वजह से क्या हुआ, प्रॉफिट बढ़ गया। कितना बढ़ गया, 47 करोड़ का। तो बहुत बड़ा नंबर हो गया यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे एक्सपेंसेस ज़्यादा हैं, इसकी वजह से आप देखोगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट सात करोड़ तिरसठ लाख का हुआ। और यहाँ पे इंटरेस्ट वगैरह पे करके, डेप्रिसिएशन कॉस्ट वगैरह पे करके कंपनी को जो नेट प्रॉफिट होता है ये होता है तीन करोड़ इक्यासी लाख का। अब हम देखें अर्निंग पर शेयर कितनी देखने को मिल रही है। देखिए अर्निंग पर शेयर क्या होती है, अगर इसके बारे में आपको वीडियो चाहिए तो आप बता देना, मैं एक वीडियो इस पर बना दूंगा। डिटेल में हम समझेंगे कि अर्निंग पर शेयर क्यों इंपॉर्टेंट होती है। जो भी बड़े-बड़े इन्वेस्टर होते हैं, प्रमोटर होते हैं, वो हमेशा चेक करते हैं अर्निंग पर शेयर क्या है, फ्री नेट कैश फ्लो क्या है, और नेट कैश फ्लो क्या है, फ्री कैश फ्लो क्या है, सब कुछ डिटेल में वो चेक करते हैं, प्राइस टू अर्निंग रेशियो सब कुछ चेक करते हैं। तो ये आपको भी आना चाहिए जिससे कि आप एक अच्छी कंपनी में अच्छे टाइम पे इन्वेस्टमेंट कर पाओ। अगर अर्निंग पर शेयर की बात करें, यानी कि एक शेयर पे हमें अभी कितना रुपया मिल रहा है, तो ये आपको इकतीस पैसे मिल रहा है। यानी कि अगर आप एक एक शेयर खरीदोगे, एक शेयर खरीदोगे तब आपको उस पर प्रॉफिट होगा इकतीस पैसे का। तो यहाँ पे बहुत कम आपको अर्निंग पर शेयर अभी फ़िलहाल में आपको देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करें बैलेंस शीट की, तो ये आपको अच्छी देखने को मिलती है मरीन इलेक्ट्रिकल्स की। रिजर्व जो है कंपनी के पास 141 करोड़ के हैं, जो कि लगातार आप देखोगे रिजर्व जो है कंपनी बढ़ा रही है। कोई भी क्राइटेरिया आ जाए कंपनी हमेशा रिजर्व बढ़ा ही रही है। हालांकि बस इसको छोड़ना कोविड नाइन्टीन की वजह से यहाँ पे प्रॉब्लम आ चुकी थी, 124 करोड़ के देखने को मिल रहे हैं। उसके बाद आप देखोगे एक सौ सैंतीस करोड़, बहुत ज़्यादा यहाँ पे रिजर्व बढ़ चुके थे। फिर आप देखोगे यहाँ पे सितंबर 2021 में 141 करोड़ यहाँ पे रिजर्व हो चुके हैं कंपनी के। तो अच्छा आपको ये नंबर देखने को मिल रहा है रिजर्व्स में। बोरोइंग की अगर बात करें तो यहाँ पे भी कंपनी लगातार काम कर रही है मार्च 2019 से कि बोरोइंग जो है कम की जाए। इन्होंने कम की थी एक करोड़ से, लेकिन फिर लॉकडाउन की वजह से फिर से इन्हें थोड़ा सा बोरो बोरोइंग लेनी पड़ी और एक करोड़ दो करोड़ का फिर से इसमें इंक्रीमेंट हुआ, अड़तालीस अट्ठावन करोड़ की ये आपको बोरोइंग देखने को मिली मार्च 2021 में। उसके बाद मैसिवली यहाँ पे रिड्यूस की गई बोरोइंग, जो कि आपको 32 करोड़ की फ़िलहाल में देखने को मिल रही है। अब क्वार्टर थ्री का नंबर्स हम जब देखेंगे, अगर इसमें बोरोइंग और कम होती है तो कंपनी जो है बहुत अच्छे तरीके से मैनेज कर रही है अपने बिजनेस को। रिजर्व जो है अगर ये बढ़ते हैं, अगर इतने ही रहते हैं बस बोरोइंग कम होती है, तब भी आप बहुत अच्छी यहाँ पे बैलेंस शीट देखोगे। टोटल लाइबिलिटीज़ की अगर बात करें तीन सौ सड़सठ करोड़ की ये देखने को फ़िलहाल में हमें मिल रही है। कैश फ्लो की बात करें तो कैश फ्लो ऑपरेटिंग एक्टिविटी से जनरेट करती है कंपनी दो करोड़ और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी से एक करोड़। जहाँ पे आप देखोगे फाइनेंशियल फाइनेंसिंग एक्टिविटी में यहाँ पे माइनस में जाती है कंपनी माइनस सेवन करोड़, तो नेट कैश फ्लो निकल के आता है माइनस तीन करोड़, जो कि आपको थोड़ा सा यहाँ पे बहुत मैसिव तो नहीं लेकिन थोड़ा आपको इशू देखने को मिलेगा कैश फ्लो में। हालांकि कैश फ्लो क्या होता है इसके बारे में देखिए बहुत सारे टॉपिक ऐसे होते हैं इन्वेस्टिंग जर्नी में जो आपको आने चाहिए। अगर आपको जानना है कि नेट कैश फ्लो क्या होता है, फ्री कैश फ्लो क्या होता है, ये क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी कंपनी को, अगर हम फाइनेंशियली या फंडामेंटली एनालाइज करते हैं तो ये आपको कमेंट करनी है तो मैं इस पर भी वीडियो बना दूंगा। ओवरऑल अगर बात करें कंपनी का जो मार्केट कैप है ये आप देखोगे सब कुछ मैंने एक वीडियो में बताया हुआ, आई बटन पे वो वीडियो आपको मिल जाएगी, इसमें आप सब कुछ जान सकते हो कंपनी के बारे में। अब बात करते हैं हम कि कंपनी का रिजल्ट हमें कब देखने को मिलने वाला है। तो देखिए एनएसई की साइट पे हम जब जाएंगे तो आज के दिन आप देखोगे, यानी कि 19 जनवरी के दिन आप देखोगे, इसके दिन जो मार्केट क्लोज हुआ था 37.75 रुपीज़ पे क्लोज हुआ है। तो ये अभी आपको 0.27% का इसमें अपसाइड मूवमेंट आपको देखने को मिला है 10 पैसे का। अगर यहाँ पे बात करें कि कब हमें जो रिजल्ट है देखने को मिलेगा, तो देखिए जो आपको लास्ट रिजल्ट देखने को मिला था ये मिला था आपको 11 नवंबर 2021 को, फाइनेंशियल रिजल्ट जो निकाले थे कंपनी ने। उसके पहले 12 अगस्त को कंपनी के जो आप देखोगे बोर्ड मीटिंग कम होती हैं, बहुत ज़्यादा कम होती हैं। इसके पहले आपको सबसे पहले स्टॉक स्प्लिट देखने को मिला था, मतलब 2020 में जो स्टॉक स्प्लिट देखने को मिला था ये 31 दिसंबर को देखने को मिला था। यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने मैसिवली इसमें इन्वेस्टमेंट किया था, बहुत सारी होल्डिंग ले ली थी। उसके बाद से अब लोग इसमें थोड़े से फंसे हुए हैं, क्योंकि एक नंबर एक टाइम था जब ये एट्टी फोर रुपीज़ पे आ चुका था और फिर ये धीरे धीरे ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक चला गया। अब फिलहाल में आपको थर्टी सेवन रुपीज़ पे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा फंस चुके थे। यहाँ पे कई लोगों ने थोड़ा सा यहाँ पे ऐसा आपको चार्ट देखने को मिलेगा, यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने सिक्सटी टू रुपीज़ पे होल्डिंग ले रखी है और आज के दिन भी वो फंसे हुए हैं कि सर क्या हमें इसमें एग्जिट करना चाहिए या होल्डिंग करनी चाहिए। तो देखिए अगर आप अभी तक रुके हुए तो थोड़ा सा और सही, अगर आपने इतना लॉस उठा लिया है, माना कि थोड़ा लॉस और होगा, पर आपको थोड़े से क्वार्टरली रिजल्ट का वेट करना चाहिए। क्वार्टर थ्री के किस तरीके से नंबर्स आपको देखने को मिलेंगे उस पर डिपेंड करेगा कि आपको एग्जिट करना चाहिए या फिर यहाँ पे होल्डिंग करनी चाहिए। लेकिन अगर आप यहाँ से यहाँ तक पहुँच चुके हो और अभी आप यहाँ पे हो तो थोड़ी सी होल्डिंग और लेना बनती है, थोड़ा सा टाइम और दीजिए इस कंपनी को। हो सकता है कि इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आपको अच्छे देखने को मिले तो आपको थोड़ा सा अपसाइड मूवमेंट जरूर देखने को मिलेगा। फिर हो सकता है अगर अच्छे नंबर्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे तो सिक्सटी करोड़ सिक्सटी रुपीज़ के आसपास आप इसको ट्रेड करते हुए भी देख सकते हो, फिफ्टी रुपीज़ पे भी आप ट्रेड करते हुए देख सकते हो। लेकिन इसके अगर बुरे नंबर आएंगे तो फिर आप देखोगे कि थर्टी सेवन से इसे ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक फिर से जाने में इसे टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि कंपनी जो है पहले से ही बहुत ज़्यादा नीचे पहुंच चुकी है। एक टाइम था जब ये कंपनी लगातार भाग रही थी और फिर एक साल से लगातार ये कंपनी गिर रही है। अब थोड़ा सा इसमें प्राइस रिवर्सल देखने को ज़रूर मिला है, तो उसके लिए थोड़ा सा आपको वेट और करना पड़ेगा। अभी जो भी डेट है अनाउंस तो की नहीं गई है कि कब आपको फाइनेंशियल रिजल्ट देखने को मिलेंगे, क्वार्टर थ्री के रिजल्ट कब आपको देखने को मिलेंगे। हालांकि ये जल्दी ही आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा, तो जैसे ही ये डेट सामने आती है मैं आपको बता दूंगा कि कब आपको फाइनेंशियल रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं, क्वार्टरली रिजल्ट आपको कब देखने को मिलने वाले हैं। तो अभी आपको कोई एक्शन नहीं लेना है, जो भी आपके पास शेयर पड़े हुए हैं उन्हें पड़े रहने दो, देखना नहीं है। हालांकि आप बस इतना ज़रूर नोटिस कीजिए कि कंपनी का जो स्टॉक है कहाँ पे ट्रेड कर रहा है। तो ये रही दोस्तों मरीन इलेक्ट्रिकल्स के ऊपर वीडियो। अगर आपको डिटेल में मरीन इलेक्ट्रिकल्स के बारे में जानना है तो आप कमेंट कर देना, डिटेल में भी आपको एक वीडियो देखने को मिल जाएगी।
अगर आपको यहाँ पे कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट कर देना, आपके सारे डाउट क्लियर कर दिए जाएंगे। So that's all in this video दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक आप अपना ख्याल रखें, आप अपनी फैमिली का ख्याल रखें।